यूपी विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस पार्टी ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। इस घोषणा पत्र में यह ऐलान किया गया है कि अगर उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनती है तो 20 लाख युवाओं को नौकरी दी जाएगी। खास बात यह है कि प्रियंका गांधी ने यह ऐलान किया है कि इस 20 लाख नौकरियों में 40 प्रतिशत जो पद हैं वो महिलाओं के लिए आरक्षित रहेंगे, यानी 8 लाख पदों पर महिलाओं को नौकरी दी जाएगी। इस पर जो संगम नगरी प्रयागराज के युवा हैं वो क्या सोचते हैं, उन्हें क्या लगता है कि कांग्रेस पार्टी की सरकार बनेगी या नहीं बनेगी, और अगर सरकार बनती है तो ये वादा पूरा हो पाएगा या नहीं पूरा हो पाएगा। और खासकर अगर हम महिलाओं की बात करें तो जो 40 प्रतिशत आरक्षण दिए जाने की बात की गई है वो कितना कारगर साबित होगा, इस पर हम संगम नगरी प्रयागराज के डाटा एक्सपर्ट इंस्टीट्यूट में मौजूद हैं और यहाँ के जो युवा हैं हम उनसे बात करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आपसे जानते हैं कि जो ऐलान किया गया है कांग्रेस पार्टी की तरफ से, उस पर आप क्या सोचते हैं?
जैसा कि उसने कहा है कांग्रेस गवर्नमेंट काफ़ी दिनों से चल रही है तो पिछले चालीस सालों से चल रहा है लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं सकता और कांग्रेस इस समय अधर में है अपनी सीट खुद ही बचा सकती है और जो चुनावी जो लुज़मा है ये सब गलत है क्योंकि हो नहीं सकता अस्सी परसेंट बेरोजगार हो नहीं सकता कोई न दे सकता है ना कोई। कांग्रेस पास ऐसा कुछ है नहीं वो तो कांग्रेसी मतलब जुमला है लोगों को भुला जुला बुला रही हैं और ऐसा कांग्रेस के मतलब कुछ कोई
मतलब आपका ये कहना है कि कांग्रेस पार्टी को ये लग रहा है कि वो मुकाबले से बाहर है, इसलिए लोगों को लुभाने के लिए इस तरीके का ऐलान उसने किया है।
हाँ कर रही हैं।
आप बताइए कि लगता है कि ये जो ऐलान किया गया है ये लुभावना है, इससे कुछ वोटर जो है वो प्रभावित होंगे, कांग्रेस पार्टी को वोट कर सकते हैं?
जी नहीं, हमको लगता है ये आखिरी समय पे जब होगा, अगर जीत भी जाती है मे बी, तो ये आखिरी समय पे जब चार साल होने वाले होंगे, उसके बाद जब चुनाव होगा, फिर ये ये वैकेंसीज मतलब निकालेंगे, उसमें भी आठ लाख में से जो आरक्षित सीट बताई गई है उसमें भी और भी आरक्षित कर, जैसे कि O B C S T S C general, इन सब में डिवाइड कर दी जाएंगी। उससे हम लोग को कुछ नहीं मिलने वाला, वैसे ही सब रह जाएंगे, सरकार आती रहेगी, बदलती रहेगी और हम लोग ऐसे बेरोजगार रहते रहेंगे।
मतलब आपका ये कहना है कि सरकारें बदलती रहती हैं लेकिन सिस्टम नहीं बदल पाता है। आप बताइए कि जो महिलाओं को अलग आरक्षण देने जाए की बात कही गई है, ये तो एक अच्छी पहल है, आप लोग खुश हैं इससे?
मुझे नहीं लगता कि शायद दिया जाएगा क्योंकि कोई भी सरकार आती है, इलेक्शन जब आता है तो वो कहे नई नई वैकेंसीज लाती है।